नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का competition community का ये खास initiative FTR यानि की fast track revision course में target है हमारा आने वाला CGPC का प्रारभी परिक्चा जिसके मद्दे नजर हम लोग यहाँ पर CGPC के संपूर्ण syllabus को इस FTR के माध्यम से revise कर रहे हैं जो नए बच्चे हैं उनको एक बर फिर से मैं schedule बता देता हूँ सुबह 8 बजे आप लोग निखत में के साथ में quality के questions कर रहे हो साम को 5 बजे आप लोग मेरे साथ यहाँ पर 36 गड़ करेंट अफर के questions revise कर रहे हो और साम को 8 बजे आप लोग सदेन सर और खुजबू मेम के साथ में 36 गड़ जियेस के question कर रहे हो कल यानि की सनी वार को हमारा इस FTR का phase 1 समाप्त हो जाएगा phase 1 समाप्त होने का मतलब यह है कि अब हम लोग मंडे से नए subjects की ओर बढ़ने वाले हैं उसका announcement आप लोगों को इस reviewar को यानि की परसो साम को 5 बजे live session में किया जाएगा कि आने वाले FTR phase 2 में किस तरह से आप लोगों का schedule रहेगा उस live session को जरूर अटिम्ट किजेगा बहुत सारी important बातें वहाँ पर किया जाएगा कि जैसे कि आप लोगों को पता है कि अगर आप भी घर बैठे CGPC की तयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे mobile course से जोड़कर कर सकते हैं आप लोगों के लिए competition community mobile course लेकर आया है 31st December 2019 तक mobile course में आप लोगों को एक offer दिया जा रहा था विसेश छूड़ दिया जा रहा था जो कि खत्म हो गया है लेकिन competition community आप लोगों के लिए एक और Republic Day offer लेकर आया है अगर आप 26 जनवरी 2020 तक इस mobile course से जुड़ते हैं तो यहाँ पर आपको 5% का discount दिया जाएगा और यह दिया जाएगा top 100 students को यानि कि जो 100 के प्रारभिक छात्र होंगे उनको यह discount दिया जाएगा और आप लोगों को इस discount के लिए जो code यूज़ करना है वो होगा आपका FTR MVC 26 इस coupon को अगर आप लोग इस्तेमाल करते हो तो उस mobile course में आप लोगों को 5% discount मिल जाएगा ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं तो आज का जो हमारा सबसे पहला प्रेश्ण है हाली में किस छेत्र में मैंने बताया था कि कुछ हम लोग यहां पर इंपोर्टेंट 36 गड़ गवर्मेंट को प्राक नेशनल आवर्ड से रिलेटेड करेंगे तो आज का सेशन बहुत इंपोर्टेंट है ध्यान से questions कीजिएगा और आज आप लोगों के लिए challenge भी है क्योंकि यहां से मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग कुछ फस सकते हो तो कोसिस कीजिएगा इसको solve करने का और last में comment करके बतायेगा कि आपने कितना सही किया ठीक है क्योंकि जितने यहां पर important question है वो सब मैं करवा रहा हूँ और आपसे हो सकता है कि यहां से प्रशन बने करें चलिए करिएगा साथ में पहला प्रशन है हाल ही में किस छेतर में बहतर प्रदसन के लिए 36 गड़ को आप लोगों को पता है कल ही 2 जनवरी 2020 को करनाटक के तुमकूर में आयोजित एक समारोह में प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 36 गड़ के क्रिशी मंत्राले के मंत्री रविंद्र 24 ने क्रिशी क्रमन पुरसकार को जो है वो प्राप्त किया है तो किस छेतर में 36 गड़ को या क्रिशी क्रमन पुरसकार प्राप्त हुआ है आप लोग एंसर दीजिए इसका सही जवाब जो होगा वो होगा उप्सन ए सरवाधी खादान उत्पादन के लिए 36 गड़ को जो है या पुरसकार दिया गया है स्रेणी दो के अंतरगत में जितने भी फसल आते हैं उस छेतर में उत्पादन के लिए 36 गड़ को इस पुरसकार से समानित किया गया है यहाँ पर एक बात और धियान रखिएगा यह जो पुरसकार है वर्स 2016 और 2017 के उत्पादन 2016 और 2017 के उत्पादन के आधार पर 36 गड़ को यह क्रेसी क्रमण पुरसकार प्राप्थ हुआ है यह याद रखिएगा कौन से स्रेडी में प्राप्थ हुआ है यह याद रखिएगा कब प्राप्थ हुआ यह याद रखिएगा तो कुछ-कुछ points को याद रखेगा और ये 36 गड़ का छठवा क्रिसी क्रमण पूरसकार है इस बात को भी हमें यहाँ पर ध्यान में रखना होगा चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ हाल ही में भारत सरकार के किस मंत्राले द्वारा 36 गड़ को 22 पूरसकारों से सम्मानित किया गया है बताईए कौन सा वो मंत्राले है आपके सामने option है स्वास्त मंत्राले option B है पंचायत एवं ग्रामिल विकास मंत्राले option C है परिया वरेन एवं जलवाई परिवर्टन मंत्राले या फिर option D महिला एवं वाल विकास मंत्राले हाल ही का news है कुछ दिन पहले काई है मैंने 36 गड़ वीकली करेंट अफेर वाले में इसको करवाया भी था तो बताईए कितने 22 पूरसकार जो है कौनसे मंत्राले की तरफ से 36 गड़ को प्रदान किया गया है तो मैं बताता हूँ इसका सही जवाब होगा पंचायत इवं क्रामिन विकास मंत्राले भारत सरकार की तरफ से 36 गड़ को इस मंत्राले के अंतरगत जितने पूरसकार प्राप्त हुए है अगर उपर उपर से पूछा जाता है तो कितने पूरसकार प्राप्त हुए ये पूछा जाएगा और अगर अंदर जाकर पूछा जाता है इनकी डीप में पूछा जाएगा तो आप से पूछा जागा प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामिन के तहट 36 गड़ को कितने राष्टिय आवार्ड प्राप्त हुए है तो आपको यहाँ पर एंसर लेना होगा 9 इसके अलाबा मनरेगा के तहट में यानि कि महात्मा गांधी रोजगार गारेंटी योजना के तहट में प्रधान मंत्री आवास योजना के चेतर में बहतर प्रदर्शन के लिए यहाँ पर एक आवार्ड प्राप्त हुए तो इस तरह से टूटल हो जाते हैं 22 कितने चेतर में दिया गया आपका प्रधान मंत्री आवास योजना 1 मनरेगा 2 अगर हम लोगे इसको राज्य इस्तरिय और जीला इस्तरिय पर भी डिवाइड कर दें इस 22 आवार्ड को तो इस 22 आवार्ड में राज्य इस्तरिय पर जो मिला वो 13 अवर्ड मिला, जिला इस तर पर 3, विकास खंड पर 2 और ग्राम पंचायत इस तर पर 4 अवर्ड मिला तो इस तरह से जो 36 गड को 22 अवर्ड मिले है न, इसके बारे में आप लोग ध्यान से करकर जाईएगा क्योंकि बहुत हद तक संभावना बनता है कि यहां से आप से एक प्रशन पूछी लिया जाए फिक चलिए, इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉस्टिन की तरफ नेक्स्ट कॉस्टिन जाने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगा तो इसलिए खासकर मैं बोलता हूँ आप लोग थोड़ा से तब्यात का ख्याल रखेगा क्योंकि एक्साम बहुत नजदीक आ रहा है ऐसे समय पे तब्यात खराब होना सही बात नहीं होता है तो तब्यात का थोड़ा सा आप लोग भी ख्याल रखेगा चलिए नेक्स्ट कश्चन की तरह बढ़ते हैं भारत सरकार के पंचायती राजमंत्राले द्वारा राश्टिये पंचायत ससकती करन पूरसकार 2019 से 36 गढ़ के किस जनपत पंचायत को सम्मानित किया गया है आपके सामने option है नगरी जन्पत पंचायत, option C है भाकरा जन्पत पंचायत या फिर option D, all of the above बताईए इस question का सही जवाब क्या होगा, किसे वर्स 2019 का राश्टी जन्पत पंचायत ससक्ती करन पुरसकार प्राप्त हुआ है तो इसका जो सही जवाब होगा, आपका option ये होगा नगरी जन्पत पंचायत ये नगरी जन्पत पंचायत कौन से जिले में आता है, ये नगरी जन्पत पंचायत आपका आता है धमतरी जिले में 23 अक्टूबर 2019 को 36 गड़ को ये पुरसकार प्राप्त हुआ और इस ससक्ती करन पुरसकार का जो नाम है इस अवाड का वो है दीन दयाल उपाध्याय पंचायत ससक्ती करन पुरसकार इस बात को द्यान रखिएगा इसके अलावा यह पूरसकार जो है 36 गड़ के एक और जनपत पंचायत को भी प्राप्त हुआ है उसका नाम है सहस्पूर लुहारा जनपत पंचायत जो की कबीर धाम जीले में आता है देखे क्या है ना कि पंचायत ससक्तिकरन के मामले में 36 गड़ को टोटल जो है इस साल 11 आवर्ड और मिले हैं यह 22 आवर्ड जो भी मैंने बताई इससे पहले वाले क्वेश्चन में उसको हटा दिया जाए तो 11 आवर्ड 36 गड़ को और मिले हैं तो उसी में से दीन द्याल उपाध है ससक्तिकरन योजना के तहत में सहस्पूर लोहारा और नगरी जनपक पंचायत को पुरसकार मिला है तो इस बात को धियान रखेगा यहां सब भी प्रशन बनता है ठीक चलिए इसके बाद निक्ष्ट कॉश्चन है भारत सरकार के पंचायती राजमंत्राले द्वारा चट्यस गड़ के किस क्राम पंचायत को बाल मित्र पंचायत पुरसकार 2019 से सम्मानित किया गया है यह भी प्रशन जो है उसी छेतर से आता है जो इससे पहले वाला मैं बताया लेकिन इसका सुरेणी अलग हो जाता है यह है बाल मित्र पंचायत पुरसकार 2019 तो बताईए 36 गड़ के किस ग्राम पंचायत को प्राप्ट हुए है उपसन है आपके सामने कुट्रू दूसरा उपसन है नगरी तीसरा उपसन है भाखरा या फिर चौथा उपसन है दादर तो इस क्वेशन का जो सही जवाब होगा वो कुट्रू होगा भारत सरकार के पंचायती राज मंतराले द्वारा जो है इस साल कुट्रू ग्राम पंचायत को बाल मित्र पूरसकार 2019 से सम्मानित किया गया है कुट्रू ग्राम पंचायत जो है बीजापूर जीले में आता है और आपका भैरमगड विकास खंड में आता है तो नाम याद रखिए का कुट प्रदर्शन के लिए इसको इस आवार्ड से सम्मानित किया गया है ठीक चलिए इसके बाद नेक्स्ट कुस्टन की तरह बढ़ते हैं स्वक्ष भारत मिशन ग्रामिन के अंतरगत भारत सरकार द्वारा चत्तिस गड़ के किस जीले को स्वक्षता के छेतर में उत्कृष्ट क पारे के लिए सम्मानित किया गया है तो यह है आपका ऑप्सन ए इसका सही जवाब होगा कांकेर किंद्रिय जल सकती मंत्राले एवं स्वक्षता मंत्राले की तरफ से 36 गड़ को जो है स्वक्ष भारत मिशन ग्रामिन के अंतरगत में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कां प्रदर्शन का जो सही जवाब होगा वो होगा कांकेर ठीक है तो ध्यान रखेगा इसका जो राइट एंसर होगा हमारा ऑप्सन ए ठीक अच्छा एक बात बताओ कि आप लोगों ने अभी तक जो FTR मेगा टेस्ट का आयोजन होने वाला है आपका दो फरवरी 2020 को इसके रेजिस्टेशन करवा लिए है और अभी आज तक लगभग 2000 प्लस रेजिस्टेशन हो चुके हैं तो आप लोग भी इस टेस्ट का हिस्सा बनिए जरूर बनिएगा बिल्कुल मुफ्त है एक राज जिस्तर यह आपको टेस्ट यहां पर प्रवाइड करवाया जा रहा है दो 36 गड़ के किस व्यक्ति को वीपी मंडल समाजिक नियाय रतन से सम्मानित किया गया है वीपी मंडल समाजिक रतन अवाड 2019 के से प्राप्त हुआ है और यह सम्मानित जो है आपका किनू नहीं दिया है भूपेज बगिल को तो यह सरद यादा हो जो कि पुर्व राज्य सभा के सदस से रह चुके हैं इन्होंने प्रदान किया है पिछड़े वर के योग के पुर्व अध्यच हैं बीपी मंडल और बिहार के पुर्व मुख्य मंतरी भी रह चुके हैं बीपी मंडल तो इन्हीं के स्मृति में हर साल यह पुरसकार दिया जाता ह तो याद रखिएगा प्रशन बन सकता है चलिए इसके बाद next question है पोशन अभियान में उल्लिखिनिय कारे के लिए 36 गड़ को कुल कितना पूरसकार प्रदान किया गया है पोशन अभियान के तहट पोशन अभियान क्यों चलाया जाता है या महिलाओं में एनिमिया की समस्या को खत्म करने के लिए चलाया जाता है तो portion अभियान में उल्लिखिनिये कारे करने के लिए यानि कि schemes को बहतर तरीके से implement करने के लिए 36 गड़ को राष्टी इस तर पर कुल कितना पूरसकार प्राप्त हुए है तो इस बात को ध्यान रखिएगा option है आपके सामने 3, 4, 5 या फिर 10 तो इस question का सही जवाब जो होगा option C, यानि क्यों 36 गड़ को पाँच टोटल राष्टी पूरसकार प्राप्त हुए है दोस रेडियों में ठीक है, तो बस इतना ध्यान रखिएगा ज़्यादा यहां से अंदर से questions पूछे जाने के संभावना नहीं है, बस दोस रेडियों में पूशना भिया में 36 गड़ को उतक्रिष्ट कारे के लिए योजनाओं को implement करने के लिए और बहतर तरीके से समावेस करने के लिए इन दोस रेडियों में 36 गड़ को 5 पुरसकार से समानित किया गया है ठीक, चलिए एक यहां पर important question बन जाता है आप लोगों के लिए यह question मैंने अभी तक नहीं करवाया था बहुत पहले करवा देना चाहिए था यह question है, 36 गड़ के किस निवासी को पद्म वीभूशन 2019 से समानित किया गया है इस तरह के questions कई बार CGPSE में पूछा गया है तो आप लोगों को इसका answer तो पता है कि तीजेन भाई को पद्म वीभूशन 2019 से समानित किया गया है और यहां से questions तीजेन भाई से related हर साल एक ने एक पूछा ही जाता है तो आप लोगों को answer पता होना चाहिए 36 गड़ की पहली ऐसी व्यक्ति है जिनकों की पद्म वीभूशन से समानित किया गया है अगर हम लोग भारत के सरवच्च समान की बात करें तो सबसे सरवच्च समान कौन सा होता है भारत रदन होता है उसके बाद क्या होता है पद्म वीभूशन होता है उसके बाद क्या होता है पद्म वीभूशन होता है उसके बाद आ जाता है पद्मिसरी तो भारत का दूसरा सबसे सरवच्च समान 2019 का जो है तीजन भाई को दिया गया था तीजन भाई के अगर हम लोग फुकू ओका यहां पर लिख लीजिएगा एक बर फुकू ओका सम्मान जो है तीजनवाई को दिया गया था ये जापान का सर्वसरेष्ट सम्मान माना जाता है और पंडवानी गई का है जो इस तरह से आप लोगों को पता भी है तो उसी छेतर में वहतरिंग पर देशन के लिए इनको फुकू ओका पुरसकार 2018 से सम्मानी की किया जा चुके है चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट प्रेशन है हाल ही में जारी सुसासन सुचकांक 2019 में 36 गड़ को कौन सा इस्थान पराप्त हुआ है एक important question बन जाता है सुसासन दिवस प्रतिक वर्स कब मनाया जाता है अप लोगों को पता है 25 दिसंबर को मनाया जाता है अटल विहारी वाजपे जी कि स्मृति में इस दिवस को मनाया जाता है तो बताए कौन सा पूरसकार पराप्त हुए है सुसासन सुचकांक में यानि कि option ये है पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा तो इस question का जो सही जवाब होगा वो होगा option D, चौथा खाली में 36 गड़ को जो सुसासन सुचकांक 2019 जारी हुए है उसमें 36 गड़ को चौथा इस थान पराप्त हुए है इस सुचकांक को क्रामिक मंत्राले भारे सरकार दोरा जारी किया जाता है अगर हम प्रथम स्थान की बात करें तो प्रथम स्थान इस सुचकांक में प्राप्तिया है तमिलाडू, दूसरे नमबर पे आ जाता है आपका महराष्ट तीसरे नमबर पे आ जाता है करनाटक, चौथे नमबर पे चत्रिजगड और पाच्वे नमबर पे आपका आ जाता है आंधर प्रदेश लेकिन ये तो overall सुसासन सुचकांक हो गया, अलग-अलग कैटेगरी में भी सुसासन सुचकांक यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है हलाकि इतना अंदर से question आपसे नहीं पूछा जाएगा, अगर पूछा जाता है तो direct ये पूछा जाएगा कि सुसासन सुचकांक 2019 में 36 गड़ को कौन सा स्थान पर आपत हुआ है, वो चौथा, लेकिन अलग अंदर में जिस जिस काटेगरी में 36 गड़ को सुसासन सुचकांक में रेंग मिला है, एक बार उपर उपर आप इस बात को भी ध्यान में रख लीजेगा, मैं यहाँ पर ब पर चौथा स्थान मिला है, पहली स्थान पे हैं जाहर खंड उसके बाद आंदर प्रदेश और पहली स्थान पर आ जाता है जाहर खंड उसके बाद आंधर-पर्देश और चौत्र comment एस खटिस गड़ का सॉदा घं़ान और 15 गड़ का इस बाहर इस पर हाता है परियावरन आप लो ध्यान में रखिएगा एक important questions और यहां से मुझे लगा था कि ये भी बहुत पहले करवा देना चाहिए था लेकिन छूट गया था चलिए तो ये प्रस्न है आप लोगों के लिए 36 गड़ राज की वंदन अवधी क्या है यानि कि 36 गड़ का जो राज गीत है आप लोगों को पता है कि इसका हाली में announcement किया गया था उसके बाद 36 गड़ का राज कीत किसको बनाया गया है अरपा पैरी के धार महानदी है अपार इसको राज गीत बनाया गया था और इसके लेख़क का नाम है इसके लेखक, इनके लेखक का क्या नाम है, वो हम लोग थोड़ा सा देखते हैं, लेकिन यहाँ पर समझ लेजिए कि इसका वंदन अब दी जो इस प्रशन में पूछा गया है, कि यानि कि कितने समय में इसको गाना है इस राजगीत को, तो आपसन है आपके सामने 52 सेकंड, आ आपसन C है, तीन मिनट 56 सेकंड या आपसन D है, 6 मिनट 36 सेकंड, अभी आज के डेट तक जब मैं वीडियो बना रहा हूं, तो इस प्रशन का सही जवाब होगा, आपसन D, 6 मिनट 36 सेकंड में, 36 करके राजगीत को खतम करना है, 6 मिनट 36 सेकंड में, लेकिन कल एक मंतरी जलते नहीं हुआ है, कि कितने मिनट और कितने सेकंड का यह होगा, अभी तक यह 6 मिनट 36 सेकंड ही है, और अगर किसी तरह से अपडेट आता है, तो वो मैं आप लोगों को 36 के वीकली करेंट अफर में वहाँ पर अपडेट करवा दूँगा, तो अभी तक 6 मिनट 36 सेकंड याद रखिएगा, और इस राजगित से संबंदित बहुत सारे फैक्ट्स होंगे, जो मैंने पहले भी करवाये हुए है, इस राजगित का नाम याद रखिएगा, इस राजगित के रचैटा का नाम याद रखिएगा, along रस से संबंदित थोड़ा सा बैग्राउंड याद कि यहां से प्रेशन बनने की बहुत अधिक तक संभावना है कि इस टॉपिक से एक प्रेशन तो आपका पूछा ही जाएगा ठीक तो यह था हमारा आज का 36 गड़ करेंट अफियर का आज का यह सीरिस और कल आप लोगों को 36 गड़ करेंट अफियर का लास्ट वीडियो मिलेगा उसके बाद 36 गड़ करेंट अफियर जैसे कितनी दिन तक पढ़ना चाहिए मैं पहले ही बता चुका हूँ कि मैक्सिमम आप लोग 15 जनवारी तक तो अ नहीं चूटेगा मंडे से साम को 5 बजे ही हम लोग यहां पर नैसनल और इंटरनेशनल करेंट फिर करेंगे और जैसा मैं बताया कि एफ्टियर के बाकिस सब्जिक्स का आगे का सिरिस किस परकार से चलेगा वह आप लोगों को संदे लाइब सेसन में बिताया जाएगा और टेलीग्राम से जरूर जूड़िएगा वहां पर जाकर 50 questions का practice daily कीजिएगा टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे description में मिल जागा है और डिरेक्ट टेलीग्राम पर competition community सेर्च कर लीजिएगा वहां से आप लग जूड़ जाएगा competition community के उस FDR Megatest को register कर लीजिएगा और खासकर एक बार फिर से बोल रहा हूं तब्यद का ख्याल रखियागा इस ठंड में तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों ना भूले